Hello friends, welcome to my channel Chandolia creations. मैं हूं सुमन। आज के वीडियो में हम सीखेंगे ब्लाउज़ की न्यू लेटेस्ट फैंसी डिज़ाइन बिना किसी पेपर पेस्टिंग के। कई बार बिगनर्स क्या होते हैं, जब पेपर पेस्टिंग से Blouse design बनाते हैं वो सेट नहीं होती है। आज हम बिना पेपर पेस्टिंग के डिज़ाइन बनाएंगे। ये मैंने बैक पार्ट की कटिंग कर रखी है। सबसे पहले इसमें हमें जो भी हमें डिज़ाइन बनानी है, इसके लिए हमें जो बैक पार्ट की मैंने कटिंग कर रखी है, इसे हमें जो हमारी रेडी लेंथ होती है वो चौदह इंच रहेगी। इसमें हमें दो इंच एक्स्ट्रा रखनी है, इसीलिए मैंने इसे सोलह इंच रखी है। सबसे पहले इसमें हम गले का जो मार्क निशान लगाएंगे वो हम लगाएंगे तीन इंच पर। यदि आप चौड़ा गला पहनते हो तो साढ़े तीन पर भी लगा सकते हैं। ये मैंने तीन इंच पर नीचे तक हमें इस पे मार्क करना है। ये तीन इंच का मार्क करके हमने सीधी लाइन ड्रॉ कर ली है। अब नीचे से हमें एक पट्टी कट करनी है चार इंच की। तो नीचे से मैंने इस पे चार इंच पर निशान लगाया है और इसी निशान पर हम सीधी लाइन ड्रॉ करेंगे। अब हमने नीचे से जो चार इंच पर निशान लगाया है, यहाँ से हमें फिर से चार इंच पर ही निशान लगाना है ऊपर की तरफ। ये जो मैंने चार इंच पर निशान लगाया है, इसमें हमने कोने की तरफ से हमने तिरछी इसमें लाइन ड्रॉ कर ली है। ये ऊपर से हमारा जो आठ इंच है, इस पे हमें गले पर निशान लगाएंगे। गले पे जो हम निशान लगाएंगे गोलाई को देते हुए, आप अपने हिसाब से अगर चौड़ा गला रखना चाहते हो तो इसको हम अंदर तक गोलाई रख सकते हैं। ये हमने जो लाइन ड्रॉ की है इसे हम अब कट करेंगे। ये हमने इसकी कटिंग कर ली है। ये कटिंग करने के बाद इस तरह से ये दो पार्ट है, नीचे की एक एक पट्टी है। अब इसी को हम मेन फैब्रिक पे कट करेंगे। ये हमने मेन फैब्रिक को अस्तर के कटिंग कर ली है।
अब इसको हम बिना किसी पाइपिंग की तुरपाई पट्टी के बनाएंगे। तो सबसे पहले हमें जो अस्तर है उस पर इन मेन फैब्रिक को उल्टा रखना है और मेन फैब्रिक को इस पे उल्टा रखने के बाद जो किन कॉर्नर किनारे है उसमें आधा इंच रखते हुए हमें इस पे सिलाई को लगाएंगे। ये जो मैंने मार्क किया है आधा इंच पर, इसी पर हमें सिलाई को लगाना है। ये सिलाई हमें गोलाई देते हुए नीचे तिरछा देते हुए नीचे की तरफ भी हम लगाएंगे। तीन तरफ हमें ये सिलाई लगानी है। तीनों तरफ सिलाई लगाने के बाद इसमें हमें जो गोलाई का भाग है इसमें हल्का हल्का सा कट रखेंगे, जिसे हम इसे सीधा करेंगे तो इसमें कोई झोल नहीं आए। इसके लिए मैं इसमें कट लगाया है। अब इसे हमें उल्टा करना है, यानी इस उल्टे पे हमने जो सिलाई लगाई है इसे हम सीधा करेंगे। किसी नुकीली चीज़ से इसमें कॉर्नर को हम सेट करेंगे। हमने इसे सीधा कर लिया है। सीधा करने के बाद इसका जो हमने सिलाई करके हमने सीधा किया है, इसके कॉर्नर पर, किनारे पर हमें सिलाई लगानी है। हमने पाइपिंग पट्टी अटैच नहीं की है तो हमें इसे सीधा करके इस पर ही सिलाई को हम लगाएंगे। इस तरह से हमने ये दोनों पार्ट्स को रेडी कर लिया है। दोनों पार्ट्स रेडी करने के बाद हमें नीचे की जो हमने पट्टी कट की थी उस पर हम ये लेस लगाएंगे, बीजिए वाली। आपके पास जो भी लेस अवेलेबल हो वो इस पे लगा सकते हो। ये हमें मेन फैब्रिक पे लगाएंगे।
लगभग एक इंच के अंदर की तरफ हमें इसे लगाना है। इसे हम नीचे उल्टा करके लगाएंगे, जिसे हम इसे सीधा करेंगे तो ये हमें सीधी दिखाई देगी। लगभग एक इंच की डिस्टेंस के बाद हमें ये लगानी है। अब इसके ऊपर हमें अस्तर वाला जो पार्ट है वो रखना है। इसमें हमें ये लेस दिखाई दे रही है जो हमने सिलाई लगाई है, उसी के ऊपर हमें सिलाई को फिर से लगाना है। ये हमने सिलाई लगा ली है। अब दूसरी तरफ भी हमें सिलाई को लगाएंगे। अस्तर और मेन फैब्रिक को अटैच करेंगे। इस तरह से ये दोनों तरफ से हमने सिलाई लगा ली है। अब इसे हम सीधा करेंगे। हम इसे सीधा करने के बाद इसके दोनों किनारे पर हमें सिलाई को लगाएंगे। ये हमने इस पट्टी को तैयार कर लिया है। इसके दोनों किनारे पे हमने सिलाई लगा ली है। अब इस पे हमने जो दोनों पार्ट रेडी किए थे वो इसे अटैच करेंगे। इस पट्टी को हम इसे इसके ऊपर सीधा रखेंगे और इसी के ऊपर हमें सिलाई को लगाना है। ये हमने इसे अटैच कर लिया है। अब ऊपर की तरफ जो ये जॉइंट है दोनों का, यहाँ पर हमें एक बटन लेते हैं और कोई भी कपड़ा हमें लेना है जो आपको इस पे लगाना है। इस बटन को इस कपड़े से इसे कवर करेंगे और सुई और धागे की मदद से हमें इसे सिलाई लगाएंगे। इसे टाइट करते हुए इसमें हमें सिलाई को लगाना है। और सिलाई को हमें पक्का करना है। और जो एक्स्ट्रा जो कपड़ा है इसे हम यहाँ से कट करेंगे। एक्स्ट्रा पार्ट हमने कट कर लिया है। अब इन दोनों हिस्सों को हमें अटैच पास करते हुए इसके ऊपर हमें इसे स्टिच करना है। ये हमने इसे अटैच कर लिया है।
इस तरह से हमारा फैंसी डिज़ाइन बनके तैयार हो गया है।